गाइस हम में से सभी के घरों में तो pressure cooker होता ही है और pressure cooker में स्पॉट मुझे जहाँ तक लगता है बहुत कॉमन है। आप ये pressure cooker का किनारे में जो स्पॉट है आप देख सकते हैं कितना हार्ड स्टेन है और इसका अंदर में भी सेम है। तो आज इस वीडियो में आप देखने वाले हैं कैसे हम अपना pressure cooker का सारा स्टेन को रिमूव करके फिर इसमें नया जैसे साइन ला सकते हैं। यहाँ पे मैं अपने एल्युमिनियम का सारा हार्ड स्पॉट को क्लीन करने के लिए एक aluminium cleaner का इस्तेमाल कर रही हूँ। वो आपको कैसे इस्तेमाल करना है, क्लीनर का नाम क्या है, आपको इसमें कोई स्किन इरिटेशन तो नहीं होगा, ये सारे पॉइंट पे मैं आप लोगों को आगे में बताऊंगी और मैं आपको इस क्लीनर के थ्रू अपने pressure cooker को साफ भी करके दिखाऊंगी। ये जो pressure cooker का कॉर्नर में आप हार्ड स्पॉट देख रहे हैं, इसको किसी भी घरेलू नुस्खा के साथ क्लीन करना कुछ हद तक नामुमकिन है। थोड़ा बहुत क्लीन हो जाएगा, लेकिन जैसे मैं इस वीडियो में आप लोगों को पूरा क्लीन करके दिखाऊंगी, ऐसे क्लीन हो पाना थोड़ा मुश्किल ही मुझे लगता है, क्योंकि मैंने ऑलमोस्ट सारा घरेलू नुस्खा को अप्लाई करने के बाद ही ये क्लीनर मैंने बाय किया था। अब चलिए बताते हैं क्लीनर का नाम क्या है। क्लीनर का नाम है tetraclean aluminium cleaner. ये आपको अमेजन फ्लिपकार्ट में इजीली मिल जाएगा। आपको ये प्रोडक्ट का प्राइस है थ्री फोर्टी नाइन। चलिए आप बात करते हैं tetraclean aluminium cleaner को आपको कैसे इस्तेमाल करना है अपना pressure cooker का सारा हार्ड स्पॉट को क्लीन करने के लिए। तो देखिए, पहली बात तो मैं आप लोगों को ये बोलूँगी कि पहले तो आप ग्लव्स पहन लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है ये आपका स्किन को थोड़ा इरिटेट करे। साथ ही आप एक मास्क भी पहन लीजिएगा, क्योंकि इस क्लीनर में थोड़ा हार्ड स्मेल भी है, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा है। जिन लोगों का स्मेल इशू है उन लोगों को थोड़ा दिक्कत हो सकता है। इसके बाद आप pressure cooker में सारे जगह पे अच्छे से इसको स्प्रे करिए, ब्रश के थ्रू आप सारे जगह को में अप्लाई कर लीजिए। उसके बाद स्टील वुड पैड का ले लीजिए और अच्छे से आप स्क्रब करिए। जब भी आप अपने pressure cooker को क्लीनर के साथ स्क्रब करके साफ करने का कोशिश कर रहे हो, उस टाइम पे pressure cooker को धो मत लीजिएगा या स्टील वुड पैड को वो धो मत लीजिए। क्या होता है ना, जो क्लीनर रहता है वो चला जाता है, फिर तब आपको क्लीनर को स्प्रे करना पड़ेगा, फिर आपको अप्लाई करना पड़ेगा, फिर आपका स्क्रबिंग का काम होगा, मतलब आपका टाइम इस काम में ज़्यादा जाएगा। Same Scotch Brite, same steel wood part से अगर आप स्क्रब करते रहते तो आप अगर करीबन पाँच मिनट तक स्क्रब करते हैं तो आपका सारा स्पॉट रिमूव हो जाएगा और आपका ऑलमोस्ट सारा स्पॉट जो एक ही बार रिमूव हो जाएगा। और अगर थोड़ा बहुत रह गया तो आप जो है दोबारा कर लीजिएगा। जब आपको pressure cooker को स्क्रब करते करते ये लगे कि आपका pressure cooker का ऑलमोस्ट सारा स्पॉट रिमूव हो गया है, उसी वक्त आप उसको वॉश कर लीजिएगा साफ पानी से। देखिए, जैसे कि मुझे लग रहा है कि मेरा pressure cooker का बाहर में जो हार्ड स्पॉट था वो अब साफ हो गया, तो देखिए मैंने साफ पानी से उसको वॉश कर लिया। मैंने पानी अपना साथ ही रखा था क्योंकि मैं वीडियो भी बना रही थी तो मुझे वो हेल्प करता है।
अब देखिए मेरा pressure cooker का बाहर का स्पॉट तो ऑलमोस्ट क्लीन हो गया है। अब मैं करने वाली हूँ pressure cooker का अंदर का स्पॉट क्लीन। उसके बाद मैं pressure cooker में ब्राइटिंग फिनिशिंग लाऊंगी। अब मेरे pressure cooker का बाहर का हार्ड स्पॉट तो क्लीन हो गया है। अब मुझे करना है pressure cooker का अंदर का हार्ड स्पॉट को रिमूव। तो यहाँ पे मैंने सेम प्रोसेस फॉलो करना है। क्या करूँगी, अच्छे से क्लीनर को स्प्रे कर दूँगी, उसके बाद अप्लाई कर दूँगी। अगर आपके पास टाइम हो तो क्लीनर को स्प्रे करने के बाद आप थोड़ा देर के लिए छोड़ भी सकते हैं। इसके बाद मैं फिर स्टील वुड पैड से अपना pressure cooker को स्क्रब कर लूँगी। बाहर का स्पॉट को क्लीन करना बहुत आसान होता है, लेकिन अंदर को थोड़ा क्लीन करना थोड़ा ट्रिकी होता है, क्योंकि आपका हाथ को कैसे घुमा रहे हैं, कहाँ पे साफ़ हो रहा है, कहाँ पे नहीं साफ़ हो रहा है, वो आप सही से नहीं देख पाते हैं। तो इस केस में थोड़ा आपको ज़्यादा टाइम लग सकता है। अब जैसे आपको लगे कि आपका pressure cooker का अंदर का भी स्पॉट क्लीन हो गया है, तब आप पानी से वॉश कर दीजिए। इसके बाद जैसे मैंने बोला था कि अब मैं बाहर का स्पॉट को क्लीन करूँगी, बाहर में ब्राइटिंग फिनिशिंग लाऊंगी, अब मैं वो काम कर रही हूँ। और tetra aluminium cleaner and brightener से सच में आपका pressure cooker में या आपका एल्युमिनियम प्रोडक्ट में क्लीन तो होता ही है, साथ ही साथ ब्राइटिंग फिनिशिंग भी आता है। ये आप मेरा वीडियो में देख के ज़रूर समझ पा रहे होंगे। गाइस वीडियो आप लोगों को कैसा लगा आप मुझे कमेंट करिएगा। अगर वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा हो तो अपने अपने दोस्तों को, अपने फैमिली मेम्बर को शेयर करिएगा। और वीडियो में अगर आपको लगा नहीं मैंने कुछ भी गलत दिखाया है तो उसको आप कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि मैं उसी से सुधार करके और वीडियो में अच्छे से प्रोग्रेस करने का कोशिश करूँगी। और आप में से किसी को मेरा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, एक अच्छा सा कमेंट करके जाइएगा। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए शुक्रिया। रिजल्ट को देखिए और मुझे कमेंट करिएगा कि क्या मेरा pressure cooker सच में क्लीन हुआ है, क्या मैंने आप लोगों को कुछ फेक दिखाया है, क्या आपको मेरे क्लीनिंग देख के भरोसा आया है, क्या आपको लग रहा है कि नहीं थोड़ा बहुत क्लीनिंग अभी बाकी है, तो आप मुझे कमेंट करिएगा, मुझे वो कमेंट अच्छा लगता है। Thank you so much guys video को अंत तक देखने के लिए थैंक यू.